हम अभी श्रीनगर के Badami Bagh कैंट इलाके में हैं। यहाँ पे हम 92 बेस हॉस्पिटल में हैं। हमारे साथ हैं यहाँ के कमांडेंट ब्रिगेडियर एन एस लांबा। हम उनसे बात करते हैं कि किस तरह से इस हॉस्पिटल में सारी सुविधाएं लोगों को दी जा रही हैं और इस हॉस्पिटल ने किस तरह से इस पूरी वार्ड की विभीषिका को झेला।
10 बजे ऑनवर्ड उस दिन ही हमारे पास बच्चे जो वहाँ पर क्रिटिकल केयर फैसिलिटी में थे वो आने शुरू हो गए। हमने इमरजेंसी वार्ड्स क्रिएट किए। हमने अपना इमरजेंसी जो हमारी थी वो पानी में थी, तो हमने एक दूसरी जगह पे हाई ग्राउंड पे एक इमरजेंसी रूम बनवाया जहाँ पर हमारे सारे स्पेशलिस्ट अवेलेबल थे। सुबह हमें अनंतनाग से छः बच्चे का इलाज करने के लिए जो क्रिटिकली इल हैं आज हेलीकॉप्टर से लिफ्ट किए गए हैं। अभी भी मेरे हॉस्पिटल में पचास से ऊपर सिविलियन पेशेंट्स हैं, उसमें काफ़ी तर बच्चे हैं, अडल्ट्स भी अब आने शुरू हो गए हैं जिनको हॉस्पिटल इन हॉस्पिटल फैसिलिटी चाहिए और शायद कहीं उनको उपलब्ध नहीं है, तो आर्मी उनको सपोर्ट दे रही है और उनका इलाज कर रही है।
सर, किस तरह के पेशेंट है, किस तरह की परेशानी ज़्यादा देखने में सामने आ रही है जब आप इस तरह का रेस्क्यू करके लोगों को यहाँ तक ला रहे हैं?
ज़्यादातर जो जो शुरू के दिनों में जो हमारे पास पेशेंट्स आए वो हाइपोथर्मिक, जिनका टेम्परेचर पानी, ठंडे पानी में लोग थे, इस करके हाइपोथर्मिक थे, हाइपोग्लाइसीमिक थे, मतलब खाने के लिए नहीं मिला था, ये मेडिकल टर्मिनोलॉजीज हैं। उनका ग्लूकोज कम था, उनको गर्म करने की ज़रूरत थी और उनको इलाज की ज़रूरत थी, जो इलाज उनका उस हॉस्पिटल में जहाँ पर वो भर्ती थे चल रहा था। सो वो इलाज दोबारा से रिकंटिन्यू किया गया, उनको वेंटिलेटर पे डाला गया, उनको जो सहायता चाहिए थी वो दी गई। अब थोड़ा सा चेंज है, अब अडल्ट पेशेंट्स भी हमारे पास आ रहे हैं, कुछ बर्न्स के पेशेंट आए हैं, कुछ हेड इंजरी के पेशेंट्स आए हैं। सो ये पेशेंट्स भी अब हमारे पास आने शुरू हो गए हैं पेरिफेरल एरिया से।
सर, अभी क्या स्थिति है हॉस्पिटल की? जो आपको डैमेज हुआ था वो कितना आपने रिस्टोर कर पाए और कब तक आप फुली फंक्शनल आपको लगता है कि आप हो जाएंगे?
हमारा सीटी स्कैन थोड़ा सा डैमेज्ड है, उसके लिए इंजीनियर्स बुला लिए गए हैं, शायद शीघ्र ही वो लोग हमारे पास पहुंच जाएंगे। बाकी पूरी फैसिलिटी हॉस्पिटल की फुली रिस्टोर्ड है, हमारे पास पूरी बिजली है, हमारे पूरे लैब्स चल रहे हैं, हमारे सारे वार्ड्स फंक्शनल है और हमारे पास भरपूर मात्रा में दवाइयाँ और डॉक्टर्स की कोई कमी नहीं है।
तो जब तक भी अभी आम लोगों को ज़रूरत होगी बेस हॉस्पिटल उनको सर्विस प्रोवाइड कराता रहेगा फिलहाल।
जितना हम दे सकेंगे हम ज़रूर अपने फैसिलिटीज़ उनको देंगे। जो भी किसी मुश्किल में है, we are always open to help them out.
तो ये थे ब्रिगेडियर एन एस लांबा, जिन्होंने कहा कि बेस हॉस्पिटल जितनी भी हो सकेगा आम आदमी की ज़रूरत को पूरा करता रहेगा। आसिफ और प्रमोद नेगी के साथ Deepanshu Goyal, श्रीनगर।